जहां सबको लगने लगा था कि आदिल खान राकी सावंथ को डिवोर्स दे देंगे, वही राकी के भाई जान यानि कि सल्मान खान ने बीच में आकर लगता है अब राकी का घर ही बसा दिया है. जिनने नहीं पता बता दू कि राकी सावंथ ने आदिल खान दुरानी से 7 महीने पहले निकाह किया था जिसकी ख़वर उन्होंने अभी रीसिंटली सोशल मीडिया पर सभी को दी थी लेकिन उसी के साथ साथ एक और शौकिंग बात भी सामने आ गई थी और वो ये थी कि आदिल ने राकी के साथ अपनी शादी को मानने से इंकार कर दिया है और इसी रीजन से राकी सावंथ काफी ज़्यादा परिशान थी थी इतना सदा परिशान थी कि मीडिया के सामने आकर वो कई बार रोई भी और उन्होंने कहा भी कि उन्हें लफ जिहाद से इस टाइम डर लग रहा है। लेकिन अफ फाइनली ओल इस वेल आदिल ने अपने सोशल मीडिया पर राखी के साथ वर्माला में फोटो शेयर की हैं और लिखा है कि मैं फाइनली अनौंस कर रहा हूं कि मैंने कभी भी नहीं कहा कि मैंने राखी से शादी नहीं की बस मुझे कुछ चीजें हैंडिल करनी थी जिसकी वज़ा से मैं अभी तक चुप था साथ ही उन्होंने राखी यानि की अपनी पपूरी और खुद को हैपी मैरेड लाइफ भी कहा है अब इस पोस्ट को देख कर सभी के कॉंग्राचुलेटरी कॉमेंट्स भी आने शुरू हो चुके हैं वही जी किसी के बाद राखी अब इसी पर आदिल ने भी सल्मान खान के बारे में बताया कि कैसे उन्हें सल्मान खान ने कुछ बाते समझाई मैरे भाई सल्मान ने वरफ घर बसा दिया Well, all is well, that ends well और इससे पता ही चल गया है हम सब को कि सल्मान खान राकी को अपनी बहन ऐसे ही नहीं कहते आये थे उन्होंने एक भाई का फर्स भी इस टाइम अदा किया है अपनी बहन की शादि को बचा कर राकी और सलमान खान के बारे में सब पहले से ही जानते हैं ऐसा कितनी बार हुआ है कि बिग बॉस के घर में भी जब राकी सावन गई थी वहाँ पर सलमान खान ने उन्हें ऐसा भाई समझाया भी और कई बार डाट भी लगाई और इस बार तो राखी की शादी को बचा कर उन्होंने क्लियरली दिखा दिया है कि सल्मान कान उनके सक्चे भाई है और इसी बाद से अब राखी सावंद भी आदिल के साथ काफी साधा खुश नजर आ रही है फिलाल हम तो यही वोप करेंगे कि आगे भी राखी और आदिल साथ में रहें और खुश रहें इसी के साथ अभी के लिए इतना ही मैं तो नाक्षी काल रहा बहुत ही जल्द मिलूगी आपसे किसी और वीडियो में लेकिन अगर अभी आपको यह वीडियो पसंद आया हूँ जल्दी से इस वीडियो को लाइक करो सबके साथ शेयर करो और हां ENT Live को इसी तरह से देखते रहना